ये आपकी राजनीतिक मंशा है कि आप एक एक्ट कानून के तहत, एक सेकंड सौरभ मालवीय, मैं लौटूंगी।
ये ये उनका।
कॉन्ट्राडिक्टरी है लेकिन आपकी बातें, विपक्ष को सम्मान भी दे रहे हैं और विपक्ष से पूछ के आगे भी नहीं बढ़ेंगे। डॉक्टर एडवोकेट महिमा, प्रोपेगेंडा है आपका राजनीतिक, सिर्फ और सिर्फ सियासत कर रहे हैं आप। कानून बना, संसद ने पारित किया, उस हिसाब से नियुक्ति हो रही है। Am I audible advocate Mahima? आवाज आ रही है आपको?
जी जी, क्षमा चाहती हूँ, बीच में वो थोड़ी तकनीकी समस्या हो गई थी। आप एक बार सवाल दोहरा दीजिएगा गरिमा जी।
एडवोकेट महिमा, मैं ये पूछ रही हूं आपसे, आप प्रोपेगेंडा चला रहे हैं, राजनीतिक मंशा है आपकी, चुनाव से ठीक पहले चुनाव आयुक्त पर सवाल खड़े कर रही हैं आप।
जय हिंद सभी को। आ, सबसे पहले तो इन शब्दों से आ, मैं इस बात का आ, वर्णन करना चाहूंगी कि कैसी मनस्थिति है इस समय भाजपा की, जिन्होंने एक औपचारिक प्रवक्ता भी आपकी चर्चा में नहीं किया कि अगर तूफान में कश्ती हो तो बन सकती हैं तदबीरें, मगर कश्ती में तूफान हो तो कश्ती का खुदा हाफिज। अभी भाजपा के अनौपचारिक प्रवक्ता को सुनते हुए मैं यही सोच रही थी कि कितने ज्यादा मैं समझती हूँ कि ये लोग इस समय विचलित हैं, क्योंकि सर्वोच्च न्यायालय ने पिछले वर्ष जो निर्णय दिया था गरिमा जी, उसकी अवहेलना तो हुई ही है जिस तरह से ये नियुक्ति की गई इस चयन समिति की। अभी ये अनौपचारिक प्रवक्ता ये भी कह रहे थे कि पहली बार इतिहास में ऐसा हुआ है कि विपक्ष को इसमें एक तरह से अवसर मिला है। ये अवसर जो है ये अनौपचारिक प्रवक्ता महोदय या उनकी पार्टी ने नहीं दिया, ये अवसर सर्वोच्च न्यायालय की वो जो जजमेंट पिछले वर्ष आई, वो जो आदेश आया, उसके वजह से इन लोगों को मजबूरन देना पड़ा, जिसकी इन्होंने अवहेलना की, जिसमें कि ये कहा गया कि सीजेआई को उसका हिस्सा होना चाहिए, जो मुख्य न्यायाधीश है उनको हिस्सा होना चाहिए। लेकिन इन्होंने कैसी समिति बनाई, इन्होंने क्या, इन्होंने
एडवोकेट महिमा, एडवोकेट महिमा, क्या जब आप ये फैक्ट कोट करती हैं या कांग्रेस जब ये फैक्ट कोट करती है तो मैं बड़ी जिम्मेदारी से ये पूछना चाहती हूं कि वो सुप्रीम कोर्ट का आधा वर्डिक्ट है। अपनी टिप्पणी में सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि ये व्यवस्था सीजेआई, विपक्ष के नेता, प्रधानमंत्री की कमेटी की व्यवस्था तब तक जारी रहेगी जब तक पार्लियामेंट कोई एक्ट नहीं बना देती है। पार्लियामेंट ने एक्ट बना दिया।
बिल्कुल ठीक बात है गरिमा जी, बिल्कुल ठीक बात है, लेकिन वो जो एक्ट बनाया गया, ये सरकार जो अधिकांश विपक्ष के सांसदों को संसद से बाहर फेंक करके और एक अपने एक मत से तानाशाही के तरीके से कभी माइक ऑफ करके कभी किसी प्रकार से कानूनों को पारित करती रहती है, हमने अमूमन देखा है, जो जो भी इनके खिलाफ बोलता है उन्हें कभी आंदोलन जीवी या पता नहीं किन किन नामों से बुलाते हैं। जो भी आवाज सरकार के खिलाफ उठती है वो प्रोपेगेंडा है, वो देशद्रोही है। तो इसलिए ऐसे में आपने ये बात तो ठीक कही कि ये जो आदेश था ये तभी तक लागू रहना था जब तक एक कानून ना बना दिया जाए।
हम्म।
लेकिन क्या कानून तर्कसंगत है? क्या कानून न्याय संगत है?
हम्म।
क्या कानून जो इन्होंने बनाया है कल उसका वही हश्र नहीं होगा अदालत के सामने जो चुनावी बॉन्ड्स का हुआ पांच वर्ष तक की लड़ाई लड़ने के बाद? ये आज सवाल पूछने की बात है। अभी अनौपचारिक प्रवक्ता ये भी कह रहे थे,
तो आ, महिमा महिमा ये निष्पक्षता को लेकर सवाल आपका ज्यादा बड़ा है या जो चुनाव आयुक्त चुने गए उनकी निष्पक्षता पर संदेह है आपको, या इस पूरी कमेटी की निष्पक्षता पर संदेह? कमेटी की निष्पक्षता बड़ी या चुनाव आयुक्तों की निष्पक्षता बड़ी?
देखिए जो समिति बनाई गई, जो कमेटी बनाई गई गरिमा जी, वो तो मुझे लगता है अपने आप में ही एक तरफ जीटू हैं जो आपस में मशवरा करके, वो तो सभी को मालूम है देश पिछले दस वर्ष से कैसे चलाया जा रहा है, ये जीटू के द्वारा चलाया जा रहा है।
हम्म।
और एक तरफ जो है हमारे नेता हुए जिनको चंद घंटे पहले एक सूची दो सौ बारह नामों की समाई गई और चंद मिनटों पहले छह नाम थमा दिए गए।
हम्म।
वो आपने सब कुछ अपनी रिपोर्ट में बता दिया, उस पर दोबारा मैं नहीं जाऊंगी।
हम्म।
लेकिन आप ये समझिए कि आज जो दो नाम दिए गए हैं, आपने उनका पूरा बायोडेटा अपने शो में बताया, और मैं समझती हूँ कि जो जनता है वो नीर क्षीर विवेकी है, वो स्वतः इस बात का फैसला कर लेगी कि इन दो नियुक्तियों को किस प्रकार से किया गया।
हम्म।
अशोक लवासा का जो इस्तीफा था वो किस लिए दिया गया था दो हज़ार उन्नीस में, जब प्रधानमंत्री को क्लीन चिट देने वाले चुनाव आयोग के सभी फैसलों के ऊपर अशोक लवासा ने आपत्ति जताई थी। मैंने कहा ना, जो भी आपत्ति जताएगा, जो इस पागलपन में शामिल नहीं होंगे, मार दिए जाएंगे, हटा दिए जाएंगे, देशद्रोही कहलाएंगे।
लेकिन एडवोकेट महिमा, फिर मैं सवाल आपसे पूछूंगी कि अगर अशोक लवासा अंडर सस्पिशन है, अगर अरुण गोयल अंडर सस्पिशन है, अगर ये दो नाम ज्ञानेश और दूसरा नाम एक और है सुखबीर संधू का, अगर वो अंडर सस्पिशन है तो नवीन चावला भी अंडर सस्पिशन थे, एमएस गिल भी अंडर सस्पिशन थे, और एक और नाम है मेरे पास कि आपने बना दिया एक और जज को, जस्टिस रे जिनका नाम है, तो ये सारे भी तो अंडर सस्पिशन है। फिर ये हिस्ट्री आपकी लेगेसी बड़ी है।
आपका सवाल करना उचित है गरिमा जी, और क्योंकि मैं कांग्रेस की प्रवक्ता हूं, हम वो हैं जिन्होंने सूचना का अधिकार इस देश को दिया और भाजपा वो है जिसने उसका हनन किया, दमन किया।
हाँ।
तो इसलिए क्योंकि मैं कांग्रेस की प्रवक्ता हूं तो आपकी बात का बतौर प्रवक्ता बिल्कुल कायदे से जवाब दूंगी। आप जो सवाल कर रही हैं वो सवाल इसीलिए किया जा सकता है क्योंकि हम एक लोकतंत्र में हैं जहां चुनावों का, जैसा आपने कहा, निष्पक्ष होना ही नहीं, निष्पक्ष दिखाई देना भी आवश्यक है।
हम्म।
बिल्कुल किया जाना चाहिए सवाल। अगर उस समय शायद सर्वोच्च न्यायालय ने कोई निर्णय दिया होता तो जैसे हम सूचना का अधिकार लाए थे उसी प्रकार शायद कांग्रेस कि उस तरह से और दिए गए निर्देश के अनुसार किसी कानून को लेकर आती। लेकिन आज क्या हुआ है, सुप्रीम कोर्ट ने एक निर्देश दिया पिछले वर्ष जिसके अंदर नहीं नहीं एक मिनट गरिमा जी एक मिनट,
हाँ। नहीं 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 एडवोकेट महिमा, ये तो बड़ा कन्वीनियंट जवाब हुआ। एमएस गिल का एग्जाम्पल मैंने दिया, CEC थे, आपने उठाकर राज्यसभा भेज दिया। आपने नवीन चावला जैसे इलेक्शन कमिश्नर को चीफ इलेक्शन कमिश्नर की आपत्ति के बावजूद ना हटाया, उल्टा उन्हें CEC बना दिया।
गरिमा जी एक मिनट, गरिमा जी एक मिनट, एक मिनट, एक तर्क दूंगी आपको मैं सिर्फ। देखिए, सबसे पहले तो सर्वोच्च न्यायालय ने अभी पिछले वर्ष ही एक आदेश दिया जिसमें उन्होंने केंद्र सरकार को ये कहा कि आप तब, ये मणिपुर के बारे में था कि आप तब तक कमेटियों पे कमेटियां बनाते हैं जब तक आपकी सहूलियत की कमेटी नहीं बन जाती, आपकी मर्जी की रिपोर्ट नहीं आ जाती। पहली बात तो ये। अब दूसरी बात ये कि आप जो बात कर रही हैं कि हमने उस समय क्या किया, आप ये भी मानेंगी कि हम ही वो लोग हैं जिनके, जिन्हों, जिनके दौरान, जिनकी सरकार के दौरान कैग की रिपोर्ट्स बाकायदा बाहर आई, उसके ऊपर उस समय के विपक्ष और आज की सत्तारूढ़ पार्टी ने जमकर सवाल उठाए और जनता ने हमें उसका उत्तर दे दिया।
हम्म।
लेकिन आज क्या होता है, आज वही कैग रिपोर्ट्स जारी करता है आयुष्मान भारत को लेकर के, आवास योजना को लेकर के, लेकिन उस कैग के अधिकारी के साथ भी क्या होता है आपको मालूम है।
ठीक है।
आज पीएम के सेल्फी बूथ्स के ऊपर जब सूचना के अधिकार के तहत सूचना एक अधिकारी द्वारा दी जाती है, उस अधिकारी को भी किस तरह से पटक दिया जाता है उठा करके इस सरकार, अहंकारी सरकार के द्वारा, वो भी जनता देख रही है। ये अभी ब्यूरोक्रेसी की बात कर रहे थे।
एडवोकेट महिमा, ये तर्क मैंने आपका रख लिया, ये तर्क मैंने आपका रख लिया, सीएजी की रिपोर्ट्स बाहर आई, घोटालों पर बवाल मचा, सरकार चली गई।
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट गरिमा जी, एक।